हेलो स्टुडेंट्स स्वागत है आपका पाई क्लासिस बाई सचिन मलिक में आज का हमारा टोपिक वही चैप्टर टू हमारा चल रहा है विसु जनसंख्या वितरन घनत्व और विरद्धी इसकी पार्ट वन की वीडियो मैं पहले पोस्ट कर चुका हूँ आज हम पार्ट जनसंख्या व्रद्धी अथवा जनसंख्या परिवर्तन तो एक तरीके से दस साल में किसी इस्थान पर यानि किसी परदेश की किसी देश की या किसी छेत्र की जनसंख्या में क्या परिवर्तन आ रहा है उसे ही हम जनसंख्या व्रद्धी अथवा जनसंख्या परिवर्तन कहते हैं और ये सिद्ध कैसे होता ये लोगों की संख्या में परिवर्तन अब ये परिवर्तन जो हुआ है ये नेगिटिव भी ह हो सकता है पोजिटिव भी हो सकता है जब यह पोजिटिव होता है तो जनसंख्या व्रद्धी हो जाती है बढ़ जाती है जनसंख्या जब यह नेगिटिव होता है तो जनसंख्या हमारी घट जाती है तो यही होती है हमारी जनसंख्या व्रद्धी देखो क्या बताया हुआ है में यहां पर इन्होंने बताया भी हुआ है special कि जो मैंने आपको समझा है कि दो समय अंतरालों के बीच किसी छेत्र विसेस में चेत्र कैसा हो सकता यह तुमारा परदेश बगार कुछ भी हो सकता होने वाली जनसंक्या अब इसी जनसंक्या व्रद्धी को परतीसत में व्यक्त कर दें तो इसको हम जनसंक्या व्रद्धी दर कहते हैं तो जनसंक्या व्रद्धी दर क्या आगी यही जनसंक्या परिवर्द्धन जो उपर हुआ है इसको अगर परतीसत में व्यक्त कर दें तो इसको हम बोलते हैं जनसंक्या व्रद्धी दर किसी छेत्र विसेस में दो समय अंतरालों में जनम और मिर्त्यू के अंतरकों से बढ़ने वाली जनसंख्या जो होती है उसे ही प्राकर्तिक व्रद्धी कहा जाता है ठीक है आगया आगया जनसंख्या की वास्तिविक व्रद्धी अब वास्तिविक व्रद्धी में भी थोड़ सा चेंज कर दिया इतना तो सेम है यहां आपरवास और उत्परवास और आगया आपरवास एड हो सबस्दों माइनस हो सभ vert like क्या होते हैं इस वीडियों को आगे देखते रहे हैं जोnormal परवास का टोपिक पढ़ेंगे उसमें आपरवास और उत्परवास आपको बिल्कुल अच्छे से किलिया हो जाएगा जन संख्या कि धनात्मक विर्द्धी जब जंदर जादा हो मिर्त्युदर कम हो तो धनात्मक विर्द्धी हो जाएगी जंदर मिर्त्युदर से अधिक हो और रनातमक जब जनमदर मिर्तिदर से कम हो जाए, जनमदर मिर्तिदर से कम हो जाए, तब हम इसे क्या कहते हैं, रनातमक व्रद्धी कहते हैं, तो यह जनसंख्या व्रद्धी से related कुछ terms थी, जो आपको सीखनी जरूरी थी, आईए next, अब आता है भारते जनसंख्या की चार प्रवत्तियां या अवधियां जो हमारी भारत की जनसंख्यां है उसकी चार अवधियां है में सबसे पहली है हमारे पास इस्थिर व्रद्धी की अवधि सबसे पहली कौन से हमारे पास इस्थिर व्रद्धी की अवधि नाम से बता चला है और यह कब से है यह 1921 से पहले है य उस समय भारत की जो जन संक्या है बहुत निम्न गती से बढ़ी थी या यह कहोगी बलकि 1911 से लेकर 1921 तक तो कमी आ गई थी नेगड़ी चली गई थी वृद्धीदर ठीक है तो इस समय क्या था बहुत ही कम गती से बढ़ रही थी जंदर और मित्युदर दोनों ही जादा थे इसमें जंदर भी जादा थी जंदर के साथ साथ मिर्टिव दर भी जादा थी इसलिए जन संक्या में परिवर्टन खास नहीं हो पा रहा था जिससे वृद्धी दर बहुत निम्न रही और उसी की वज़ए से इस्तिर वृद्धी की अव्धी इसको कहा जाता है से किंड है जो स्वास्थे सेवाएं हैं वो बढ़ती चली गई स्वास्थे सेवाओं में बढ़ने के कारण मिर्त्युदर कम होती चली गई अब जब जंदर तो उच बनी रही लेकिन मिर्त्युदर में क्या आगई देखो यहाँ पर पहले वाले में जंदर और मित्योदर जो हमारी जंदर है और मित्योदर है यहाँ पर ये दोनों ही हाई थी इसमें क्या है कि जंदर तो हाई रही जो पहले वाली है वो हाई रही और दूसरे वाली जो है वो लो हो गई तो जंसंख्या बढ़ने लगी तो इ हमारा देश आजद हुआ था हमारी जन्संख्या 35 करोड़ के आसपास थी लेकिन देखो आज हम कितने आज 135 करोड़ से भी उपर हैं तो इस अफ़ी को क्या जाता इस इसी अफ़ी को कह जा था जन्संख्या विस्फोर्ट जन्संख्या का मतलब बहुत तेजी से हां पर व्रद नहीं था, उन बिमारियों का इलाज निकलने लगा, रहन सेहन का इस थर लोगों का बढ़ गया, तो जंदर हमारी बहुत हाई हो गई, और मिर्तियुधर हमारी बहुत कम हो गई, तो जंदर जब बहुत हाई हो जाएगी, और मिर्तियुधर हमारी कम हो जाएगी, तो उसी को ज व्रधिधर है वो कम हो गई है लेकिन अभी वीद्य को जनसंग के हमारी बढ़ी रही है लेकिन हम इसके अपेक्छा तीसरे वाले के अपेक्छा हम यह कह सकते हैं कि अब जो व्रधि है हमारी थोड़ी सी घट रही है 1981 से लेकर जो वर्तमान समय है वैसे तो दिश की जनसें क्या आपको पता है बढ़ी हुई हर साल हर दस साल में बढ़ी आ जाते हैं जैसा 18 क्रोड बल गए थे अभी लेकिन ये जो गती है बढ़ने की ये बहुत कम हो गई है अगर इसको परतीसात में निकालेंगे तो ये परतीसात कम हो गया और इसका करण क्या है एक तो हमने जो मैरीज है उसकी आईउ बढ़ा दिये 1980 से पहले तो बाल विवा हो जाए करते थे 14-15 साल के वो सब वैलिड था लेकिन वो वैलिड नहीं है और महिला की जो सिक्षा है महिलाओं की जो एजुकेशन है इस अबधी के बाद काफी ध्यान दिया गया जिसकी वज़े से जनसंख्या नियंतरन के उपाए और साथम जनसंख्या नियंतरन के उपाए भी किये गए जनसंख्या परिवर्तन के घटक यानि जनसंख्या बढ़ रही है या घट रही है उसके तीन परमुग घटक होते हैं नमबर एक जन्म, नमबर दो मिर्तिव और नमबर तीन प्रवास देखो किसी स्थान पर जन्म कितने हुए प्रवास हम अलग से पढ़ेंगे और मिर्तियू कितने हुए इसके उपर जनसंख्या परिवर्तन काफी निरभर रहता है थो हम क्या निकालते हैं हम CBR, CBR का मतलब असोधित जनमदर ठीक है इसको हम असोधित जनमदर कहते हैं और ये जनमदर कैसे होता है ये किसी छेत्र में पूरे वर्स में जीवित जन्म असोथित जन्दर जो हता है मालोक किसी भी छेत्र का निकालना जैसे दिल्ली का ही निकालना है तो दिल्ली में पूरे वर्स में कितने बच्चों ने जन्म लिया बटे उस परदेश की यानि दिल्ली की ही उसी वर्स के मद्धे में जनसंख्या गुणा हजार ये परती हजार निकाली जाती है इसलिए हम इसको परती हजार के अनुसार ही फाइंड आउट करते हैं एक होता CDR ये होती है हमारी असोधित मिर्तियुदर सेम इसका भी फार्मूला वही होता आईए नीचे फार्मूला मैं आपको बताता हूँ जनसंख्या परिवर्तन के हमारे तीन घटक हैं ये मैं आपको बताई दिया सबसे पहले असोधित जनम दरा जाता है जो परती हजार इस्तियों दुआरा जनम दिये गए जीवित बच्च की वर्ष के मद्धह में जनसंख्या गुना एक हजार तो इससे हम असोधित जंदर का पता लगा लेते हैं जिससे हमें घंसंख्या परिवर्तन का पता चलता इसी दर से मिर्च्चिदर होती है यहां पर किसी वर्ष विसे इसमें मिर्च्च्च और नीचे फार्मूला यही वर्स के मद्धे में अनुमानित नहीं जन संख्या अनुमानित तो ख्यर होती है गुणाहजार यहां से हमारी मिरत्य अधर निकल जाती है अब अगर जंदर जादा है मिर्त्युदर कम है तो व्रद्धी होगी जंदर कम है मिर्त्युदर जादा है तो कमी होगी जंसंख्या में तो इसी को हम परिवर्तन बोलते हैं अब जो तीसरा घटक है सबसे में घटक वो क्या है हमारा प्रवास अब हम पढ़ेंगे प्रवास परवास का मतलब होता है Migration लोगों का एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाना अब उसके जाने के कारण कुछ भी होते है यह सबसे में घटक है तो जब होता क्या है कि लोग मालो एक स्थान हमारा A है एक स्थान हमारा B है जब लोग या यह जो इस्थान है यह हमारा कोई सहर भी हो सकता है गाम हो सकता है कोई नगर हो सकता है कोई देश हो सकता है यह दोनों हमारे किसी तरह के हो सकते हैं जब लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर चले जाएंगे मानलो ए से बी पर चले गए और वहाँ पर रहने लगे इस्थाई रूप से या एस्थाई या पर्मानेंट्री रहने लगे या वैसी रहने लगे थोड़े दिने के लिए रहेंगे फिर चले जाएंगे तो इसको हम कहते हैं प्रवास यानि एक किसी एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोगों का चले जाना उसको हम परवास कहते हैं दिखो जिस स्थान से लोग गए हैं यानि कहाँ से गए ए से गए तो इसको हम बोलेंगे उध्गम इस्थान यह कौन सा स्थान है उध्गम इस्थान यानि place of origin अगर हिंदी एंगलीज में बोलेंगे थे place of origin हैं जहांसे हमारे चले गए चले गए संफान ऊए यह यहां अधान कमी को दरसा आदा है और कहां पहूंच गए बी पर पहुंच गए यानि गंतव्य स्थान पर पहुंच गए तो गंतव्य स्थान जो है वो जनसंख्या में बढ़ुत्री को दिखाता है जहां से गए हैं वहां कमी आ जाएगी जहां गए हैं वहां बढ़ जाएगे अब प्रवास हमारे दो तरह के होते हैं एक तो आ से यहां पर हमारे नई लोग आगे रहने के लिए किसी दूसरे स्थान को छोड़ कर जब लोग नई स्थान पर आ जाते हैं तो हम बोलते हैं इस स्थान के लिए जहां पर आ गए ये A था ये B था A से तो चले गए तो ये तो हो गया A के लिए क्या हो गया उत्परवास और B पर आ गए तो B के लिए क्या हो गया आपरवास ठीक है B पर हम उन लोगों का आपरवास बोलेंगे तो यही हमने वास्त्विक व्रद्धिदर इसके क्या कारण हैं जो यह चले जाते हैं लोग-भाग तो तक परवास के कारण किया होते हैं अपनी आर्थिक उन्निती और सामजिक जीवन यानि उस्टम रहन सहन के लिए भी परवास करते हैं लोग भाग, अब इसके जो मेन कारक हैं वो दो हैं एक है परतीकर्स कारक इसको हम बोलते हैं पुषफेक्टर ठीक है, पुषफेक्टर का मतलब वहाँ से चले जाना, ऐसे कोन से कारक है कोई स्थान अ है, यहांपर लोग भाग रह रहे हैं अब यहां से लोग क्यो भागना चाते हैं वहां पर उनको रोजगार नहीं मिलरा, बेरोजगारी के कारण चले जाते हैं वहाँ पर रहन सेन का इस तर जो है वो निमन है निमन इस तर है रहन सेन का कोई स्विधाएं नहीं है जादा खास ना स्वास्थे सेवाएं है ना सिक्षा की सेवा है राजनितिक उपद्रव जादा है ठीक है राजनितिक उपद्रव का मतलब वहाँ पर दंगे वगएरा असा पहाड़ों पर रहते हैं तो लोग पर रहते हैं कि यहां से रहना बेकार है कहीं और चलते हैं यहां तो हमारा जीवन बिलकुल कठिन हुआ है यहां पर रहना और इसके लावा महमारिया अगर महमारी फैल जाए तब भी लोग चले जाते हैं उस स्थान को छोड़ कर कहीं से महमारी फैल गई ठीक है और कोई प्राकरति विप्दा आ गई प्राकरति विप्दा जैसे भोकम बगेरा आ जाते हैं त क्लिख नहीं कर पाता अब अपकर्श कारति फूल फैक्टर मालूं पर चलेगा अभी यह तो की इसको आकरसित कर रहा है कि यहां पर यहां पर हमारी बे रोजगारी नहीं है यहां पर हमें रोजगर बगईर लिजाता है यहां रहनसेन का जो इसमें कारक थे वो सारे उल्टेंस के यहां उच जीवन स्थार है रहन सेहन का राजनेतिक यहां पर सांती भी है जलवाईयों भी अनुकूल है स्वास्थे सेवाएं बहतर हैं सैच्छिक सेवाएं बहतर हैं परिवहन की सेवाएं बहतर हैं ठीक है और इस वज़े से जो ग जनसंख्या व्रद्धी की परवर्थियां विश्व में यानि परवर्थियां मतलब अवधियां तो विश्व में जनसंख्या कैसे कैसे बढ़ी कब कब बढ़ी धको वर्तमान समय में कितनी यह जनसंख्या विश्व की यह आपको पता ही है कितनी है 700 करोड से वी उपर है वर् कि जनसंख्या बहुत ही धीरे धीरे बढ़ती थी उस टाइम पर बिल्कुल आदी मानुव काल के टाइम की बात है और सो वर्सों में फिर आगा आगा क्या हुआ धीरे धीरे हुआ तो फिर सो वर्सों में ही दुगनी होनी ये शुरू हो गई देखो यह यहाँ पर दे रखायनों ने हाँ पर कि वर्तमान से 12,000 वर्स पूर यानि 10,000 वर्स पूर जनसंख्या का आकार देखो यहाँ से पताचला बढ़ने का यह बहुत छोटा आकार था और फिर वही है इसा जी का जन्म हो जिसको इसा का जन्म कहते हैं तो उस टाइम पर जो हमारी जनसंख्या मानी गई 0.25 अरब यानि 25 लाग से 50 लाग के आसपास यह उस टाइम पर अनुमानित थी इसा के जन्म के पर्थम 100 वर्स यानि जब यहाँ जन्म हुआ इसके पहले 100 वर्स जब हुए तो उसमें पहले 100 वर्स में 25 तीस लाग से फिर यह लगभग कितनी पु milRed थी ठोड़ा से यहाँ से बढ़नी शुरू हुई फिर क्या हुआ सोल्वी और 27 सतावदि में क्या हो गया अध्योगी करांथि आ गई अध्योगी करांथि व्यापार करने लगे लोग बाड़ एक स्थान से दूम स्थान पर जाने लगे उससे जनसंख्या के बढ़न का हमारा मंच शुरू हो गया तो सोलवी जो सताबदी आई उसके पच्चात तक्नीक में सुधार हुआ व्यापार हुआ दोगों की उन्ती होने लगी जिसके कारण जनसंख्या बड़ी विसफोटक रूप से बड़ी हाला कि हमने वर्तमान समय में जो आज का समय चला है उसमें फिर भी अब जनसंख्या इतनी जादा हो गई है कि अगर एक परसेंट भी बढ़ती है तो बहुत जादा जनसंख्या उसको बढ़ा हुआ माना जा सकता है आईए से हम इस ग्राफ के थू समझते हैं तो जैसे यहां पर बताई यह सोलवी और सत्रवी सताब दी थी यहां के बाद देखो जीरे गिर गराफ कैसे ऊपर यहां से बढ़ना स्रुवा लगबग 1750 से लगबग यहां से ऐसा बढ़न गया तो यह दो यहां पर इधर बताया ना कि इसमें यह जो हमारा पास 1650 यह सोले सो को जो जो जनम यह सोले सो के आसपास जो था यहां पर हमारी 50 बढ़ी फिर 1830 का यह समय आया जब परिवान वगएरा सब कुछ आगे और जो किरांती सफाई चिकिस्सा यह सारी हमारे को क्या मिलने लगी स्विधाय मिलने लगी तो लगबग 1830 में जन संख्या हमारी एक अरब हो गई अब 1830 में अगले 100 वरसों में यानी 1930 में फिर यह द अब यह हर 12 साल में 1130 में 11 and 1330 में बढ़ जाती है थि कितना टायम लगा सो साल और कितना टायम लग रहा है क्यों कि स्वास्ते से वहां बहुत बहतर हो गई है इना अब आपको पता है कैंसर जैसी जो बेमारी है उस से भी लोग उसका भी लोगों ने एलाज जून ले देख तो इसका टीका बना लिया, अब कुछी समय बस शाद इसका कहना में दवाई भी आ जाएगी, ताकि कोरोना किसी को हुआ, अपना एक इंजेक्शन दिया, कोरोना ठीक, उसमें टाइम लग सकता है, तो अब हमारा तकनीक जो है, विज्ञान जो है, बहुत परगती कर चुका है जिसकी वज़े से अब मिर्तिय धर में बहुत ही कमी आ गई है, और जंदर, जंदर तो लोगों के अपने हाथ में हैं, अगर लोगों के उपटे बैंड हो गया है, अब कुछ लोग तो हमारे आठाट जद दस बच्चे पैदा कर रहे हैं, कुछ लोग दो या एक ही पैदा क यहां एक दम से उपर उठ गया, यहां तक तो धिर धिर चलना है, यहां से लेकर और यहां तक यह दिर धिर चलना है, और फिर यहां से एक दम उठ गया और बिल्कुल सीधा हो, अब यह लगबख सीधा सा होता जा रहा है, सीधा होने का मतलब है, अब यहां पर हमने ये NCIT से अब अपना आप पढ़ने है आसान चैप्टर है बहुत अच्छा स्कोर आप इस चैप्टर के कोश्चन से कर सकते हो क्योंकि इसमें ज्यादा कोश्चन नहीं थोड़ा बस समझ लो फिर इसको अपनी लेंग्वेज में आप किसी परकार से लिख सकते हो उमीद करता हूँ वीडियो से आज के टोपिक आपको बहुत अच्छे से समझ माय होंगे धन्यवाद